नमस्कार, क्राइम पेट्रोल देख रहे हैं आप, मैं हूँ कैलाश बिष्ट और हम आपके लिए ऐसी ऐसी स्टोरियाँ लेकर आते हैं जो स्टोरियाँ आपको अच्छी लगती हैं। और आज जो स्टोरी मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ और जो स्टोरी मैं आपके लिए लेकर आया हूँ, ये स्टोरी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी, क्योंकि आज हम जिस शख्सियत से आपको मिलाने जा रहे हैं, कई लोग उनको जानते नहीं हैं, लेकिन उन्नीस सौ बहत्तर से उनको एक ऐसा शौक चढ़ा कि उस शौक के बारे में जब आप जानेंगे तो आप भी हतप्रभ हो जाएंगे। आज हम उस शौक की बात कर रहे हैं। रजत शर्मा जी हैं जो Dehradun में रहते हैं। उनका शौक है कि उनको पुराने सिक्के और पुराने जो नोट होते हैं उनको उन्होंने जमा किया है और एक सौ उनचास देशों की करेंसी उनके पास अभी मौजूद है। करोड़ों की आज इनकी कीमत हो चुकी है। और तो मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि नोटों के बारे में मैं आपको बताता हूं कि मैं समझता हूं कि ऐसे नोट आपने नहीं देखे होंगे। मेरे पीछे ये नोटों का कलेक्शन आप देखिए कि किस तरीके से ये नोट हैं। इसमें हिंदुस्तान के भी नोट हैं, इसमें अलग-अलग देशों के नोट हैं। और सबसे बड़ी बात ये देखिए, पाँच खरब का नोट आपने कभी सपने में भी नहीं देखा होगा, तो पाँच खरब का ये नोट आप देख सकते हैं। एक मिलियन डॉलर, एक मिलियन का ये नोट आप देख सकते हैं। और ऐसे बेशकीमती ये नोट हैं, इन जिन बेशकीमती नोटों को आज तक हमने नहीं देखा, ना ही हमने किताबों में देखा होगा। ये वो नोट हैं जो शर्मा जी ने कलेक्शन इनका किया है। उन्नीस सौ बहत्तर से वो इस शौक को पाले हुए हैं और उनका लाखों रुपया इसमें ज़ाया हो चुका है, क्योंकि शौक बहुत बड़ी चीज़ होती है। और रजत शर्मा जी से हम, आ, मिलवाते हैं आपको और आपको बताएंगे उन सिक्कों के बारे में भी जिन सिक्कों को आपने किताबों में महज पढ़ा होगा या देखा होगा, लेकिन आज साक्षात हम आपके दर्शन उन सिक्कों से कराएंगे। लेकिन उससे पहले हम उस शख्सियत से आपको मिलाते हैं जिन शख्सियत की वजह से आज हम ये सिक्के और ये नोट देख पा रहे हैं। रजत शर्मा जी मेरे साथ हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका क्राइम पेट्रोल में। और ये जो, अ, सिक-, अ, सिक्के हैं, ये जो नोट हैं, एक एंशिएंट कलेक्शन आपके पास है। तो सबसे पहले तो सर ये बताइए दर्शकों को कि किस किस ज़माने के सिक्के आपके पास है और क्या कुछ खास इनका महत्व है।
मेरे पास जो है सम्राट अशोक से लेके सामंत देव, कश्मीर की दीदा रानी, हैदराबाद के निज़ाम, इल्तुतमिश, शाहजहाँ, औरंगज़ेब, जितने मुग़ल बादशाह हुए हैं सबके मेरे पास सिक्के हैं।
सर थोड़ा दर्शकों को दिखाइए हाथों से, ताकि दर्शकों को भी यकीन आए कि वाकई में ये उस ज़माने के सिक्के।
ये east india company का 1840 का सिक्का है। ये दो वर्जन में आता था, जिसमें एक सिक्के में एक चोटी हुआ करती थी और एक में दो चोटी हुआ करती थी, रानी विक्टोरिया। इसके अलावा महाराजा रंजीत सिंह जी, जो सिख गुरु भी थे,
बहुत ही बेशकीमती सिक्के हैं।
ये उनके सिक्के हैं।
जी। इसके अलावा सर और कौन कौन से सिक्के हैं जो दर्शक भी यहाँ पर काफ़ी उत्सुक यहाँ पर नजर आए?
ये शाह आलम का सिक्का है, ये भी मुग़ल था।
जी।
इसके अलावा
जी सर, इसमें औरंगज़ेब का भी सिक्का यहाँ पर दिख रहा है, शाहजहां का भी सिक्का दिख रहा है।
जी हाँ, ये मालवा सल्तनत के हैं, ठीक है सर।
हम्म,
ये नसरुद्दीन मोहम्मद शाह ऑफ हदरात, ये उनका सिक्का है।
जी।
ये नसीरुद्दीन मोहम्मद, ये 1840 का रानी विक्टोरिया ईस्ट इंडिया कंपनी का सिक्का है।
जी।
ये शाहजहां का सिक्का है।
जी जी।
ये सम्राट अशोक के पंचमार्क सिक्के इन्हें कहा जाता था, ये तब के सिक्के हैं।
जी। तो क्या सर ये चांदी के सिक्के हैं सर?
ये सारे चांदी के सिक्के हैं।
जी। तो ये बड़ी दिलचस्प बात है कि सम्राट अशोक के सिक्के आप देख सकते हैं कि चांदी के सिक्के हैं और शाहजहां से लेकर यहाँ पर जो अलग अलग सुल्तान थे उन तमाम लोगों के सिक्के आपने देखे। आगे भी हम उनसे जानेंगे कि और क्या कुछ कलेक्शन उनके पास है। सर इसके अलावा और क्या कुछ कलेक्शन है?
ये दो आना है, 1950 में चला करता था भारत में। इसके अलावा ये हैदराबाद निज़ाम के सिक्के हैं तांबे के। ये एक पाई है,
जी।
आज की जनरेशन ने ये सिक्के नहीं देखे हैं। ये एक पाई है। ये सिक्के हैं अकबर के, जिन्हें जलाली कहा जाता था।
सर अगर कीमत की बात करें तो आज की डेट पे इनकी क्या कुछ कीमत होगी?
सर कीमत तो वैसे इनकी जो है वो लाखों में है आज की डेट में। अब कई लोगों के पास जो है कलेक्शन पड़े हैं, लेकिन उनको इस बारे में जो है जानकारी नहीं है कि ये इनकी उपयोगिता क्या है आज के युग में। आज की जो जनरेशन है उन्हें भी कुछ नहीं पता है कि हमारे यहाँ जो जितने राजा प्राचीन काल में हमारे यहाँ राज किया करते थे, महाराणा प्रताप के सिक्के हैं, आपके पृथ्वी राज के हैं, और भी कई राजा हुए हैं यहाँ पर, सबके सिक्के हैं। लेकिन क्योंकि लोगों को जानकारी नहीं है इसलिए हमारी धरोहर जो है ऐसी ही नष्ट हो रही है।
अच्छा, लगभग इसके अलावा और क्या कितना कलेक्शन है आपके पास?
इसके अलावा सर मेरे पास बेशुमार कलेक्शन है कि अगर मैं दिखाना शुरू करूँगा तो रात हो जाएगी।
सर ये जो शौक़ है बहुत ही कमाल का ये शौक़ है और इस पर ज़ाहिर तौर पर खर्चा भी बहुत आया होगा, तो लगभग कितना पैसा आप अभी तक खर्च कर चुके हैं अपने शौक़ पर?
ये मैं इस पर अब तक तकरीबन मेरे अंदाजे के अनुसार मैं बता रहा हूँ तीस पैंतीस लाख रुपए मैं वैसे ही खर्च कर चुका हूँ इन पर।
तो जिस तरीके से इन सिक्कों की बात की जाए, वाकई में दिलचस्प सिक्के, और मैं समझता हूँ कि अमूमन सिक्के तो ऐसे हैं जो खुद मैं पहली मर्तबा अपनी लाइफ में देख रहा हूँ। तो सर क्या आपको लगता है कि इस बारे में नॉलेज देनी चाहिए लोगों को, जो बच्चे हैं, आने वाली जो जनरेशन है हमारी?
सर, हमारे विद्यालयों में जो है उल्टी गंगा बह रही है। हिस्ट्री पढ़ाई जाती है, लेकिन हिस्ट्री को रूट लेवल पे नहीं पढ़ाया जाता है। ऊपरी तौर पर जो है उन्हें थ्योरी बता दी जाती है, वो क्वेश्चन आंसर जो है एग्ज़ाम हो जाते हैं, इसके अलावा यहाँ पर कुछ नहीं है। उन्हें ये नहीं पता कि अकबर था, राजा था, ठीक है था, लेकिन उसके सिक्के कौन से थे, मुग़ल यहाँ पर सम्राट हुए हैं, कौन कौन से हुए हैं, उनके सिक्के कैसे थे, ये उन्हें कुछ नहीं पता है।
तो क्या आपका प्रयास रहेगा कि आप स्कूलों में संपर्क करें जब आपके पास समय हो और बच्चों को इस तरह की शिक्षा दी जाए?
मेरा अभी प्रयास है कि मैं जो है जितने यहाँ पर विद्यालय हैं, कम से कम उनके प्रिंसिपल्स के पास या तो ईमेल के ज़रिए या खुद मिलकर जो है उनसे प्रार्थना करूँ कि मुझे जो है अपने स्कूल में जो है एक प्रदर्शनी लगाने की इजाज़त दी जाए, ताकि वहाँ पर जो बच्चे हैं जो कम से कम इतिहास में रुचि रखते हैं उन्हें अपने इतिहास के बारे में पता हो।
अच्छा सर, कई फिल्में भी बनी हैं और कई फिल्मों में आपने देखा भी, चाहे अकबर की बात करें, रानियों की बात, पद्मावती की बात करें, तो क्या कभी किसी फिल्म डायरेक्टर या प्रोड्यूसर ने आपसे संपर्क किया है कभी इन सिक्कों के लिए?
नहीं, फिल्म डायरेक्टर या प्रोड्यूसर्स ने तो ऐसा कोई संपर्क नहीं किया है। हाँ, जो सिक्कों के शौकीन हैं वो दूर दूर से आते हैं, कोई गुजरात से आता है, कोई महाराष्ट्र से आता है। तो मेरे पास सिक्कों का कलेक्शन इतना है कि अगर वो एक ख़ास सिक्के की डिमांड करते हैं देखने की, तो मुझे जो है खुद ही घंटा डेढ़ घंटा लग जाता है उस सिक्के को ढूंढ कर निकालने में।
अच्छा, और कितनी जिज्ञासा होती है लोगों को जब ये सिक्के देखते हैं सर?
सर, सिर्फ लोगों ने नाम सुना होता है या पुस्तकों में या डिजिटल उसमें मीडियम में देखा होता है उन्होंने सिक्कों को, लेकिन जब वो हाथ में अपने हाथ में लेकर जो सिक्के को देखते हैं तो उनकी खुशी का ठिकाना नहीं रहता।
अच्छा, ये जो शौक की बात करें सर, ये शौक उन्नीस सौ बहत्तर से आपको लगा, तो इसकी शुरुआत कैसे हुई, थोड़ा ये भी बताइए सर।
सर, आ, मैं छः साल का रहा हूँगा, इकहत्तर बहत्तर की बात है, 1971-72 में। तो मेरे दादाजी जो कि खड़कवासला में नेशनल डिफेंस एकेडमी में प्रोफेसर थे और अंग्रेज़ों को अंग्रेज़ी के अलावा हिंदी और उर्दू पढ़ाया करते थे, उन्होंने मुझे एक दो आने का सिक्का दिया था। तो वो दो आने का सिक्का मैंने लेके रख लिया, लेकिन जैसे जैसे समय बीता और मुझे उसकी उपयोगिता समझ में आई तो वो ऐसा एक नशा सा हो गया कि बस सिक्के पर सिक्के, सिक्के पर सिक्के, हर रियासत का सिक्का, जैसे राजस्थान में अलग अलग रियासतें थी, वहाँ के सिक्के, वहाँ के स्टाम्प पेपर इत्यादि, ये सब जो है मैंने खरीदने शुरू कर दिए। ईस्ट इंडिया कंपनी के ज़माने के पोस्ट कार्ड, उनके एनवलप्स वगैरह, ये सब मैंने बहुत कलेक्शन मैंने बढ़ाया।
अच्छा सर, एक जानकारी और मैं लेना चाहूँगा कि जो ये सिक्के आपके सामने दिख रहे हैं, तो इसकी जानकारी आप किस तरीके से जुटाते हैं, क्योंकि कई जगह इस इनके बारे में जानकारी नहीं मिलती, तो आपको इसकी जानकारी कैसे मिलती है और कैसे आप लोगों ने आपने फिर इनको खरीदा?
जी, कहते हैं ना कि एक आप चाहे नब्बे साल के हो जाओ, चाहे एक सौ एक साल के हो जाओ, एक लर्निंग प्रोसेस जो है ना, ये नेवर एंडिंग है। हम भी सीखते रहते हैं, हमें सब चीज़ के बारे में कुछ नहीं पता, हर चीज़ की जानकारी मुझे भी नहीं है, लेकिन यह है कि जैसे कोई नई चीज़ आती है फिर हम उसके बारे में जो है अलग अलग मीडियम्स में, पुस्तकों में, इधर उधर लोगों से जो इसके बारे में जानते हैं उनसे जानकारी वगैरह इकट्ठी करते हैं, फिर उस सिक्के को उसकी उपयोगिता के आधार पर उतना मूल्य चुकाकर उसे खरीद के फिर अपने कलेक्शन में शामिल कर लेते हैं।
अच्छा, क्या कभी ऐसा हुआ है सर कि आ, कोई लोग ऐसे हो जो आपको कहते हो कि इन्हें बेच दीजिए, या कभी आपने बेचने की कोशिश की हो?
सर फ़िलहाल तो वैसे बहुत लोग आए हैं मेरे पास और अलग अलग राज्यों से आए हैं, लेकिन जो होता है ना कि अंदर से दिल गवाही नहीं देता कि जिस सिक्के को मैंने अलग अलग राज्यों में जाकर बस में सफ़र करके, ट्रेन में सफ़र करके कैसे कैसे ढूंढ ढूंढ के लोगों को निकाला और उनसे सिक्के लिए और इतने प्यार से जमा किए हुए सिक्के मैं किसी को बेच दूं, वो दिल गवाही ही नहीं देता है।
अच्छा सर, हिंदुस्तान के अलावा अन्य देशों की करेंसी भी मैंने आपके पास देखी, तो वहाँ संपर्क कैसे आपने किया? उसके बाद ये फॉरेन की जो करेंसी है इसका आपने किस तरीके से ये जमावड़ा किया?
सर ये ऑनलाइन व्हाट्सएप के थ्रू और आपका फेसबुक और इंस्टाग्राम के थ्रू जो है दूसरे लोगों के जितने भी नागरिक हैं जो इस फील्ड में शौक़ रखते हैं जमा करने का, उनसे संपर्क करते हैं, उनसे बात बनती है, वो अपना एड्रेस देते हैं और ये एक तरह से भरोसे का काम है। भाई उनको हम पैसे भेज देते हैं और अपना एड्रेस भेज दें, भाई इस एड्रेस पर जो है आप इस मूल्य मैंने चुका दिया और इसके बदले में आप ये करेंसी मुझे भेज दीजिए, तो वो अपनी करेंसी मुझे पुरानी भेज देते हैं यहाँ पर।
अच्छा सर, किसी को ये सिक्के देखने हो तो क्या आपके घर पे वो उसका वेलकम है, वो आ सकता है कभी भी, या कोई समय निर्धारित है?
सर ऐसा तो कोई समय निर्धारित नहीं है क्योंकि मैं भी कामकाजी हूँ, मैं भी ब्रिटिश ऑर्गेनाइजेशन के लिए काम करता हूँ, तो जब भी हाँ मुझे फुर्सत मिलती है तो कई लोग आए हैं और कईयों ने देखा भी है। ये सब समय की उपलब्धता के ऊपर है।
चलिए सर, हमसे बातचीत के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो रजत शर्मा जी हमारे साथ थे जिनका ये एंटीक कलेक्शन है, और एक बार फिर से मैं अपने कैमरा पर्सन से कहूँगा कि वो इन एक बार इन सिक्कों को ज़रूर दिखाएं, क्योंकि जो जिस तरीके से ये मुगलों के ये सिक्के हैं, उसके बाद एंशिएंट ये सिक्के हम इनको कह सकते हैं कि हमने किताबों में देखा होगा या अमूमन आज की जो जनरेशन है उसने इन सिक्कों को नहीं देखा होगा। तो इन स्टोरी के माध्यम से इन सिक्कों को देख सकते हैं। उसके अलावा रजत जी से हमारी बातचीत हुई है, उनका साफ तौर पर यह कहना है कि उनकी दिली इच्छा है कि Dehradun के जितने स्कूल्स हैं वहाँ पर वो निःशुल्क प्रदर्शनी वो लगाना चाहते हैं ताकि बच्चों को इसके बारे में जानकारी हासिल हो सके। और हम लोगों से अपील करते हैं कि अगर आप भी इन सिक्कों की जानकारी लेना चाहते हैं तो आप रजत जी से संपर्क कर सकते हैं और इन सिक्कों के बारे में और उन नोट्स के बारे में आप जानकारी जुटा सकते हैं। और हमें उम्मीद है कि आपको स्टोरी ज़रूर पसंद आई होगी। इस स्टोरी को अगर आपको आपने पसंद किया है तो उसको लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मुझे और मेरे सहयोगी हर्ष को दीजिए इजाज़त और आप देखते रहिए क्राइम पेट्रोल। नमस्कार।